तो ये है बापू का घर। इसका फुल रिव्यू देखा तभी ये डेवलप हो रहा था, अब ये डेवलप हो चुका है। ये बा, BHAU का घर है। BHAU बोले तो उनका दादाजी का नाम BHAU है, तो ये घर इसीलिए उनके नाम पे रखा है। दादाजी का भी नाम BHAU है और इनके जो पप्पा है उनको भी BHAU ही बोलते हैं। तो ये है उनका घर। तो अभी इस घर का फुल वीडियो जो टूर है वो दे रहा हूँ। तो ये है इनका आउटसाइड, यहाँ पे भी मस्त लाइटिंग, डोर लाइट्स, जय श्री गणेश। ये है इनका ड्राइंग रूम। सीलिंग में मस्त आर्किटेक्चर किया है, डिजाइनर सीलिंग किया है, लेकिन बहुत ज़्यादा डिजाइनर भी नहीं किया है। ये है राज और ये वो है मोनाली। मैं बताता हूँ आपको, एक तरफ का जो वॉल है वो डिजाइनर वॉल है, टीवी वॉल जिसको बोलते हैं ऐसा। अभी अंदर चलते हैं। ये किचन है। अभी इन्होंने क्या है, बापू ने यहाँ पे दो रूम निकाला है, एक स्टोरेज के लिए और एक बेडरूम बनाया है सेपरेट, ठीक है। इन्होंने वो बाइफर्केशन नहीं किया, इन्होंने इसके लिए क्या है, स्टोरेज का रूम भी उन्होंने खोपते है। यहाँ पे उन्होंने एक ही बेडरूम निकाला, जिसके वजह से यहाँ पे स्पेस थोड़ा ज़्यादा मिल गया। टॉयलेट भी बनाया, बाथरूम भी बनाया है, और यहाँ का बीच में तो एक मल्टीपर्पज़ यूज़ के लिए कपड़े धो सकते हैं, कुछ भी कर सकते हैं यहाँ पे खड़े होके, वो बनाया है, जिसके वजह से यहाँ पर भी स्पेस निकला और किचन भी बड़ा हो गया है। ये देखिए, ये किचन है इनका। किचन में एक डाइनिंग टेबल रखा है छः चेयर के साथ, और जैसा रैक है। नमस्कार, ये चैताली है, ठीक है। क्या है लाजाचं काय है? ये इनका देवघर है सबसे पहले तो, और यहाँ पे उनका पूरा किचन, वेल मेंटेन किचन है,
तिथं उभा राह चैताली, चैताली तिथं उभा राह, किचन पाशी उभा राह त्याला काय.
ठीक है। तो ये है इनका किचन। ये मोनाली, ये इनके चैताली के दो बच्चे राज और मोनाली। बंडे अभी आया नहीं है, आएगा। चलो, तो ये हो गया किचन। किचन में स्पेस बढ़ गया, क्यों बढ़ा तो आपने देखा ही। ये ऊपर भी थोड़ा स्टोरेज का जगह किया है बाथरूम के ऊपर, ठीक है। ये है इनका बेडरूम एक, ये बेडरूम भी थोड़ा स्पेसियस हो गया है, ऊपर एज यूजुअल स्टोरेज, ठीक है। और ये है उनका सेम साइज का एक और बेडरूम। ये देखिए, ये इनका मेन बेडरूम है।
हेलो, यहाँ पे भी रैक लगाया है रहने का। इसे आपको बंक्स जो है ना, एक्चुअली परमानेंट सीमेंट बंक्स आपको हर घर में मिलेंगे स्टोरेज के लिए। अब ये जो रूम है एक्चुअली वो बापू के घर में इसको डिवाइड किया है एक स्टोरेज में, छोटा स्टोरेज में, मान लो ऐसा साढ़े तीन चार फीट का स्टोरेज और एक रूम। वो साढ़े तीन चार फीट जो है यहाँ पे उन्होंने नहीं छोड़ा है, तो किचन और थोड़ा स्पेस ज़्यादा मिल गया है। और ये है बैक साइड, ये बैक साइड भी जॉइंट है, वो जो है वो बापू का घर का पिछवाड़ा पिछवाड़ा है। और यहाँ पर भी उन्होंने एक नल फिट किया है कपड़े वपड़े या कुछ मल्टीपर्पज़ यूज़ के लिए। चलिए छत पर चलते हैं, इनका छत दिखाता हूँ मैं आपको। हाँ, ये जो ड्राइंग रूम है, यहाँ से निकलकर यहाँ पे गेट लग बनाया है एक बड़ा, यहाँ पे वो बाइक पार्किंग कर सकते हैं, तो बहुत सोच समझ के किया है। चलिए छत पर चलते हैं। छत भी बहुत सुंदर है। छत में भी इन्होंने ये यहाँ से थोड़ा दिखता है रास्ता आसपास का। ये राज अपना छोटा सा टूरिस्ट गाइड है इस घर का। ये इनका छत है। अभी आप ये देखिए, यहाँ पर भी बापू ने क्या किया है, एक स्टोरेज रूम निकाला और ये इनका जो है सीढ़ी है, ये सीढ़ी है, ये स्टोरेज रूम है। इन्होंने वो स्टोरेज रूम नहीं निकाला ऊपर, बाद में शायद फ्यूचर में निकालेंगे, तो जिस वजह से इनका छत भी थोड़ा सा बड़ा हो गया है। ये देखिए, ये छत है, ये हरियाली, ये रास्ता और ये घर। यहाँ पे छत निकाला है, बहुत सुंदर छत है, मोकड़ा मोकड़ा। ये देखिए, अभी यहाँ से लेकर यहाँ तक का इन्होंने स्टोरेज बनाया, ये खाली है, उन्होंने यहाँ पे सोलर पैनल लगाया है। इनका सोलर पैनल इस तरफ है। और ये नज़ारा यहाँ का। अभी ये घर में एक्चुअली सबसे सुंदर मैंने देखा था, ये रात को इन्होंने जो बाहर का लाइटिंग वाइटिंग है वो लगाया था, तो बहुत सुंदर लगता है घर के। लेकिन क्योंकि रात को वीडियो बराबर कैप्चर नहीं होगा, तो इसके लिए मैं ये आपको दिन में ही दिखा रहा हूँ। ये इनका यहाँ पर वो जो नेम प्लेट है बाहर से BHAU का, ये देखिए वो यहाँ पे लगाया है। तो दिन में एक्चुअली आपको पूरा घर दिखा रहा हूँ, क्योंकि I S O का फिर प्रॉब्लम ही होगा, ग्रीन्स नहीं आएगा वीडियो में। अदरवाइज रात को अगर ये आपको घर दिखाऊंगा तो इनका घर का जो लाइट कॉम्बिनेशन है वो बहुत सुंदर है। इधर से लाइटिंग वाइटिंग लगाया मस्त।
और यहाँ से बाइक घुसाने के लिए घर के अंदर ये घर बनाया है। यहाँ से भी एक एंट्री लगाया है। तो ये है Modern Village House. बहुत सुंदर भी घर है, बहुत सुंदर तरीके से बहुत प्लानिंग करके किया है। उम्मीद करता हूँ ये टूर आपको अच्छा लगा। विलेज का जो टोटल ये गांव का जो घर का डिज़ाइनिंग है, ठीक है, और सारे फैसिलिटीज़ है, गीज़र है, ऊपर तो आपने सोलर पैनल देखा है, इनबिल्ट टॉयलेट bathrooms है। जो ये चीज़ जो मुंबई साइड में आप लोगों को ये घर ले लेंगे तो पाँच करोड़ का रहेगा, यहाँ पे ये पचास लाख में पूरा डेवलप हो जाता है। इतना बड़ा रूम जो है वो एक शहर वाले लोगों लोगों के लिए सपना रहता है, सिर्फ सपना ही रहता है। तो उम्मीद करता हूँ ये टूर अच्छा लगा। ईश्वर से प्रार्थना है कि हम सबके जीवन में सुख, शांति, समृद्धि, सकारात्मकता और स्वास्थ्य बढ़ती रहे, बनी रहे। चलो।